नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News समस्तिपूर में राष्ट्रिय लोग समता पार्टी के जिलाधाक्षिवब वरिष्ट नेता अनन्त कुशुवाहा ने वर्तमान सरकार पर चम कर दुशान असादा है इसी को लेकर हमारी HBN News के समधाता ने एक खास बात चुट की है देखी नमस्कार मैं हूं केश कुमार और आप देख रहे हैं HBN News इस वक्त मेरे साथ जूर रहे हैं राष्ट्रिय लोग समता पार्टी के बरिष्ट नेता काफी अन्धोबी नेता है साथी समस्क्रिकुल के जीरा ज्यक्ष भी है श्री आनक्त कुस्वाहाजी आए उन से मिलते हैं और बात करते हैं सार सबसे पहले स्वागत है आपको HBN News चैनल पे धन्यवाद इसके लिए आपको है तो श्रण अभी जो देज का हालाथ है उस्मिल्ले करना लेकर के डिस पूरी तरह से परेशान है और कोर्णा में गरीब मसदूर, कि ऑच़ए शिक्षा व्यवस्था भी पूरी तरह से चौपठ है क्या कहना चाहेएंगस देखेए यह पूरी बाइट्र, भारत सरकार और बिहार सरकार, कि गलत नीती के करण कोरोणा महावारी में लोगों को प्रिशामी जहना पर रहा है। ठीके इस द्राक्रितिक आफता है लेकिन सरकार को लगडाउन लगाने से पहले पूरी तैयारी करनी चाहिए और तम लगडाउन लगाना चाहिए जिस वक्त सरकार को lockdown लगना चाहिए, उस वक्त सरकार अपने डायलितिक स्वार्ट सिद्ध करने के लिए lockdown नहीं लगाई और विजेसों से जो लोग थे, ये कुरोना महमारी विजेसी लोगों से ही अपने देश में आया तो विजेसों से लोगों को बुलवा लिया गया और अपने देश में फिरी करके उनको छोड़ दिया गया जब यहां इस्तिती नियंतरन से बाहर होने लगी तब यहां lockdown लगा दिया गया वो भी lockdown बिना कोई तैयारी के लोग अस्त ब्यस्त हो गए लोग डाउन तैयारी करके लगाए जाती लोग को पलिस स्टेट कर दिया जाता कि हम इतने दिनों का lockdown लगाएंगे आप लोग अपने अपने धरों में या अपनी विवस्ता कर लिजिए तीन महिना चार महिना का हम lockdown लगाएं तो लोग उस तरह प्रिपेर्ड हो जाते और तब lockdown का सामना अच्छी तरह कर लेते हैं लेकिन सरकार के द्वारा कोई तयारी नहीं की गड़ी और सीधे एका एक माने प्रहान मंत्री बाइस्तारी को रात में आते हैं और कहते हैं कि संपूर्ण भारत lockdown मेंगे तो कि सरकार की तरफ से ये तयारी थी इसकी जनता को थोरी भी भनक नहीं थी जनता आना फानन में अपने अपने भरों में कैद हुगए और कितने दिनों तक कैद रहे एगी बिना तयारी और कितने दिन तक लोगः नहीं कितने दिन दों भर में भी हाट के खाना क्राइगे लेकिन भारस की सरकार हो या विहार की सरकार हो सभी दिनोरा कुर्ति हैं कि गरीबों के लिए हमने ये किया आखिर कर सारी फैक्टियां जब बंद हो गई तो जो प्रवासी मजदूर थे वो भी अपने अपने घर के लोग ये चले सारे गरीब लोगों के पास नो कोई सवारी था नो पैसा था पैदल ही दिली से पंजाब से हर्याना से हद्रावाज से चले कितने ने तो गरीबी और भूग के करण तास्ते में हिद्धम दोड़ गिया ये नेदर मोदी जी की गलत नेती के करण भारत सरकार के गलत नेती के करण मजदूर मरने के लिए विवस हो गया तो करोना में सबसे ज़्यादा प्रभावित गरीब मजदूर हो उसके साफा सिक्षा विवस्था जैसे अभी करोना का काफी दिन हो गया देड़े देड़े सरकार छूट दे रही है हर एक चीज में छूट दे रही है तो उनको सिक्षा विवस्था में छूट देना चाहिए था देखिए इतने सित है कि सिक्षा पुरी तरह ठप हो गई है आज सरकार मौल खोने के जायत दे रही है युशिफा विवा का इलाजा दे रही है लेकिन कोोँचिंग या स्पूलघ करन्ने का आज मती दे रह चाहिए उनको भी जो आपका सर्टाफ कंडिशन से बात्वस चला रहे हैं, जैसी सर्टाफ कंडिशन से साधि बिया कर्मती दे रहे लाज़नेती काज करम करने का अनमती दे रहे हैं उसी तरह इस स्कूर कॉलेज को भी उसी सब से सोसल डिस्टन्स का परण करते हुए खोलने का या सबता में दो दिन या तीन दिन खोलने का अनमती देना चाहिए तकि सभी बच्चे ओन ऌनकwnक्रास नहीं समझ पाते हैं ज़िके बच्चे नहीं है जो गरीब के बच्चे है इनके पास य॑ इसलिए परहायँ तो पूरी तरह गरीवों के लिए पूरी तरह ठप हो गया गरीब के बच्चे कैसे पढएगए आने वाले समय में ये बहुत बिख्षुआ और लगताय बिज्याती भर में बैठके मानसिक परताना के सिकार होते जा रहे हैं। तो क्या करना चाहेंगे अभी जो देश का इस्तित्य है यह वा लोगों काम। बिलकुल बेरोजगारी है बेरोजगारी तो रोजगार पर क्या किना चाहेंगे अभी जो बंद होने के लिए जा रहा है। सारा चीज प्राइवडेशन ही कर रहा है। चाहे हो रेलवे हो, एयरपोर्ट हो, भारत प्रिटॉलियम हो, सब का सब नीजीकन करने जा रहे हैं, और इस डेश में सिर्फ दोही द्योगपती, अंबानी और आडानी का सासन चलेगा, इस बात के लिए लोग इदम माइन मेकप पर लें, यहां द्योगपती का हिराद और मोदी जी पूरी तरह सब कुछ का नीजीकन करके, एक आप देखे भी होईएगा, प्रिकारता जगह से जुरी होगे, तो चिठी भी आ गई है, सब ही जवाग होगे, कि पच्चास वरसे जादा उम्र पार कर गए हैं, उनको जवरन इटार्मेंट कर दिया जाएगा, और उसको देखने वाला कोई नहीं है, सब का सब नीजीकन हो जाएगा, और वो मनमानी चलेगी, अम्बानी जी का या अदानी जी का, और हम लोग दस्तर को देखते रहें, इसलिए खास कर रिवा पीडी से, हम अपील करना चाहते हैं, या विदी भक्त है, आने वाले पीडी के और इसी बीच में अवे चुनाब कराने की बात हो रही है, इस विच्छे में क्या कहना चाहेंगे, देखे चुनाब नियत सब्बर हो, इसके पफ़दर हम भी है, इसका अभी तरीका है, सोसल डिस्टेंसिंगा पालम करके, बुथों के संख्या मरहा करके, और हर एक बुथ जो रेला रेली कम हो, और प्रतेक बुथ पर, प्रतेक मद्दाता को अलग-अलग गलोप्स देख करके चुनाब हो, लेकिन चुनाब के साथ था जो बुणियादी सुधा हैं, आम लोगों के लिए, उसकी विवस्ता सरकार करें, चुनाब तिक पांस साम के बाद होना है, ज किसे की सरकार को खिलाब होगे, तेकिन साथ साथ बुणियादी सुधाओ का भी ध्याद, ध्यान सरकार को रहना चाहिए, जिसे आम जन्स को कोई कस्ट नहीं हो, क्रोनाम हमारी का रेंडम जाज की प्रिक्रियाब तेज करने चाहिए, आज सरकार के पास उतना कीट प्रफियादी निकलेगा, लेकिन जैसा कि अनुमान है कि छे महिना अभी और लगेंगे, प्रणा कब वैक्सिन आने में लोगों के बीच, और आज आम आदमी के बीच में पहुंचने में लगता है, एक वरस नहीं कहीं लग जाए, इसलिए सरकार को पूरी तर परता से इस सरकार बनाने और जिलाने में लगी हुई है, लिहाद आम जनता पर उसका कोई ध्यान नहीं है, आम जनता आज भूखे मर रहे हैं, आज किसी भी सरकारी का लाजम चले जाए, रिश्चार का बोल वाला है, बिना पैसा का एक काम आपका नहीं होगा, जाये ठाने पर चले जा हैं, वो पुरी तरफ फ्लॉप साबित हो रहा है, बंदरा वर्सों के सासन का आगे नितिस कुमार जी ने क्या किया, सिर्फ रोल और सरक बना देने से, स्कूल का बिल्डिंग बना देने से, सिक्षा का विकास नहीं होगा, सिक्षा का विकास के लिए अच्छे टीचर की जि बहार हो गया, निको सही से, मना जो स्ब्जक्ट में स्ब्जक्ट का सही से ग्यान नहीं है, लेकिन वो टीचर बने हैं को तुल के पास दिग्री सेरकार की पॉलिसी थे कि दिग्री लाव मप निप निपाओ, तिस बिहार समें पुरी तरह सिक्षा ववस्ता चौपर्थ हो और आप जानते हैं कि हमारे नेता माले पिंद्र कुछ वाली जो भारा सरकार में है, हमारा संसादन विकास राज्यमंत्री थे, तो जो बिहार के सिक्षा इस्तिती यहां के मीधी आयोग के द्वारा जो रिपोर्ट गया, बिहार का सिक्षा रवस्ता बहुत नीचले अस्तर प कर नाथ किति एफ्टा बुस्तक उथार हो, जि चक्षक सुधार मानुगबतार हो, शिक्षा सुधार जीना ब्यकार लगातार कार्ज करन किया लेकिन विहार की सका उस पर अमल नहीं की 23 identify मानिया, मही मिराजभाल जी को दिया गया जुँMi सब्सक्राइब करते हैं कि हम उनको अच्छी सिक्षा दे रहे हैं लेकिन आज सबसे ज्यादा पढ़ाई लिखाई में सबसे ज्यादा किसी का हरास हुआ हानी हुआ है तो जो गरीब हैं अति पिछले के बच्चे हैं दलित समाद के बच्चे हैं उनकी सबसे ज्यादा हरासमेंट से च्छान हुआ है तो कैसे उसको ग्यान बिलेगा आज अमील घर के बच्चे तो किसी भी बड़े प्राइवेटी स मात्र सहरा वहीं सरकारी स्कूल है, इसलिए सरकारी स्कूल जब तक अच्छी सिक्षा नहीं होगी, तब तक सिक्षा व्यवस्था में सुधार पाना कते सिंबल नहीं है, इसलिए हम सरकार से मांग करते हैं, कि सरकारी स्कूल में, जब तक सरकारी करमचारी का बेटा नहीं पड और अब जब चुनाद निजदीक आया है, तब नलजल युजना का उपहुँचांग कर रही है। जो कि नलजल यूजना का कारज लवक पिछले उनके सरकार से चलता रहा है, अब चुनाद परीवर रहा है। तो आज ही आज लातन करेंगे नलजल योजना का ये काम है कि सब्टार का साथ दिष्चर योजना था उसी के प्रहत सब्टार नलजल योजना और हर गली सब्ट योजना शुलुक की थी लेकिन पांच सालों के अंद्रगत में दिस सुमार जी, पूरे दिल पटना में बैठ को घाद्न करते हैं, ध्रातल पराके देखें, कि नरजन योजना का क्या हाल है, जिस पंचायत में नरजन योजना का काम हुआ है, जाके देखिए, कि पानी चल ला है कि ने चल ला है, चल अज़ी तरह के सिका दिया है, अगर सही रूप से पूरे बिहार में नरजन योजना का जाच हो जा, बिहार के सारे प्रखंद विकास्पजादिकारी और नरजन योजना का परने वाले मुख्या जी निशित्य के जिल होगा, लेकिन पैसे होगा, सरकार के दुक्रमचारी है सब्सक्राइब करते हैं और योजनाओं का बंदर वाट होता है और उसके सारी रासी मनने सियंग तक जाती है अच्छा तो अभी एक और योजना है जल एवल हर्यादी के माध्यां से सभी जो इतने भी तलाब है उस पे वो काम चलना है वो तो लूट खसोट की होता है अच्छा आप जाके जितना भी पोकर का वराजी वाज़ा जाके देख लिए जी क्या सही से प्लाकर निहेंसाब से क्लाव है क्या किसी पोकरा का सुनस्की परजिला मुदाहर के तरफ पर देखिए जी सरकाल जिल्मक्माने मखवंत्री जी मेडिकर कोलेज करने करने आए थे तो नर्गोगी मोडल और महां रामापूर महसपूर मोडल जो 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 से परचार किया गया चाहिए लेकिन आज आप जाके देखिए रामापूर महसपूर क्या हाल है वह भी पोकरा का क्या हाल है एक भी बुंद पानी बाहर से गया चाहिए एक भी बुंद पानी बाहर से नहीं है तो कैसे जल संचे होगा हो जब तक बाहरी पानी जाने का रास्ता नहीं बनेगा तब तक जल संचे नहीं हो सकता है उसको करांगे इसलिए सरकार जो बनाती है बिना सोचे समझे कोई प्लानिंग का इस्टिमेट बना दी और पूरे बिहार में एक टेंडर के या से संचेंट लाइफ टेंडर करा करके भारस सरकार पूरी तरह इसकृटिव इंजिनियर के मारपद से वह सर लाचुका है और आपकी जो पार्टी है वह महागरवंधन में है तो क्या सीट का अभी तक तामिल बेटा है कितने वह बदर सीटों पर आपकी पार्टी चुनाब लेगी यह नहीं बता सकते हैं यह राष्ट्य स्थर प्रवर्वाद है राष्ट्य निता हमारे वाने बिंद ओंज यारपुर लोक सभाहे हैं ऱे हैं हमारे इनेयम लेग हंसरactions रहे हैं यहां चुनाब लरे हैं इसलिए श्मास्तिपूर जिला में हमारी भागेदारिय अधिक सथीक होगी आपकी अशा हमारा मानना उन्हार'm दिश he और प्रदेश का रलय को जमावी है, और जो इस ओर से हम लोग को जो भी कटवंधन में सीट मिलेगा, उस सीट को भी जितने का बांग करेंगे, और सहयो की दल को जो सीट मिलेगा, उसमें भी हमारे काल करता, जी जान से जिता करके, इस वार समस्ति पुर्जिला के दसो का दसो करेंगे और जीत करके माने अप्रिंद्र पुस्वाह लालो पुसाजी के हमतों को मजबूत करने का काम करेंगे तो अगी जितने भी बांगल है वह भी महा गटवंदन को समर्थन करने के लिए जा रहे हैं क्या अबास ही है हाँ उपर असका पर बात चल रही है वाम और्चा के भी साथी कुर्मा का टुन्नन के लिए की बात चल रही है और इसके लिए था हमारे नहींता लवातार पहले से प्रयासर थे CPI, CPI, माले, राजर, BIP सभी पार्टी के लोग उस मंद पर आये थे और एक रहनीती बना करके हुआ था कि हम लोग विपक्ष की रहनीती में भून का दिवा करके नितिस सरकार के खिलाप एक मजबूत विपक्ष महा कटवंदन तयार के आने वाले विदाह स्वाचुना में रहेंगे इसी रहनीती के तहप लगातार हमारे नेता तिंद्र कुस्वाजी, CPI, CPI, माले, सभी नितावा संपर्क साथ कर कांगरेस के नित्रित के सामने लावजाजब जी के सामने रह करके और बात आगे बढ़ रही है और समभावना है कि बाम और्चा भी हमारे महा कटव मुखा साथ ही बनेगे तो इतने भी बाम भल है सब समर्थन में आ रहे हैं जीतन नम माधी जो है वह महागर मन से अलग होने के बाते बाते जो कि अपनी पुछ महागर बक्षा होती है और क्या करण है यह तो उप जाने लेकिन हम लोग कहीं सिर्व उनको नहीं कहा गया था क कि जो चले जाएगी हो ठीक है उनका डिमांड था जल्दी हो जाए लेकि जब पांच आत्मी बैठते हैं स्वाब बाते हैं पांच आत्मी का मत पांच करका होता है ले थोरा एक्ता बने में समय लगता है और सभी लोग बहुत दो पोजिटीव तरीकों से आगे बर रहे हैं करके यह संदेशं देना चाहते हैं जो झुकर करके च्था ना चता यह संदेशंघ मुनेंदेव लेगा क्यर जफिकर्ट है दे क्यूं इस लिए बदलिये सरकार बदलेगा विहार इस नारे के साथ हम लोग इस वार विहार में जाएंगे और इस संखल्क के साथ कि वरोजगारों को रोजगार पाना है कि इस सरकार को हटा ना हो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे हमारे स्थ जूरे हमारे चैनल के साथ जूरे राष्ट्रेल लोग सम्तापाटी के वरिष्ट नेता है कद्दावर नेता स्री अनहित को सुहार जी तो बहुत-बहुत धने भाद आपको जुरूने के लिए क्यामणा दिलिप के साथ मैं मुकेश कुमाद एच्वी एंडिूज समस्तिकोड